सुप्रीम कोर्ट में प्रवासी मजदूरों के मसले पर सुनवाई हुई। केंद्र सरकार की ओर से अदालत में अब तक की स्थिति को रखा गया और बताया गया कि इक्यानवे लाख मजदूरों को घर पहुँचाया गया है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान सरकार की ओर से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता और वकील कपिल सिब्बल में तीखी बहस हो गई। एसजी ने कपिल सिब्बल से पूछा कि आपने इस संकट इस संकट में क्या किया है, जिस पर कपिल सिब्बल की ओर से जवाब दिया गया कि जिस पर उन्होंने कहा कि मैं सर्व हर जन आंदोलन और दिल्ली श्रमिक संगठन की ओर से आया हूं। उन्नीस सौ इक्यानवे के आंकड़ों के अनुसार देश में तीन करोड़ प्रवासी मजदूर हैं। अब ये संख्या बढ़कर चार करोड़ के आसपास होगी, लेकिन सरकार कह रही है सिर्फ इक्यानवे लाख लोगों को घर पहुंचाया गया, बाकी लोगों का क्या? तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर कहा कि मजदूरों से ट्रेन या बस का कोई किराया ना लिया जाए, राज्य सरकार ये किराया वहन करे, ताकि आदेश में ये भी कहा गया कि जो जहां फंसा है उसे वहां राज्य सरकार भोजन मुहैया कराए तथा उन तक ये जानकारी पहुंचाई जाए कि मदद कहां पर उपलब्ध है।